आज हम आपके लेकर आए हैं एक ऐसी रेसिपी जो कि घर में अगर हरी सब्जी ना हो तो आप इस तरह से बना के खा सकते हो। काफ़ी टेस्टी और हेल्दी भी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Nigam. वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
हमने यहाँ पे लिया है आलू के लच्छे। तो आलू लीजिए, उसको बढ़िया तरह से धो लीजिए और छील लीजिए, इस तरह से कद्दूकस कर लीजिए। इनको हम बढ़िया तरह से धो लिए हैं ताकि ये काले ना पड़े। इसका स्टार्च जो है पूरा निकल गया है। बाइंडिंग के लिए यहाँ पे डालेंगे बेसन। चाहे तो आप सत्तू का प्रयोग कर सकते हो या तो फिर चावल का आटा का प्रयोग कर सकते हो, जो आपके घर में हो उसका आप प्रयोग कर सकते हो। बस इसको बाइंडिंग देना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है। यहाँ पे डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और यहाँ पे डालेंगे अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से क्रश कर दीजिए, इस तरह से डाल दीजिए और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देते हैं। यहाँ पे थोड़ा से पुदीना डालेंगे, तो सूखा पुदीना है। और इस तरह से थोड़ा से लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो ज़रूर ऐड करिए, चाहे तो आप हरा मिर्च का प्रयोग कर सकते हो। अच्छी तरह से इसको मिला के रख देंगे 5 मिनट के लिए रेस्ट के लिए। यहाँ पे हमने लिया है साबुत धनिया और यहाँ पे डालेंगे कुछ खड़े मसाले। मसाले आप अपने हिसाब से ले सकते हो, कम या ज़्यादा। यहाँ पे हमने लहसुन लिया है, क्योंकि इस समय गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो कम मसाला का यूज करिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। चाहे तो आप इसमें अदरक भी डाल सकते हो। तीखा के लिए यहाँ पे हमने लाल मिर्च का प्रयोग किया है। जैसे कि ये हरा मिर्च था, ये थोड़ा से लाल हो गया है तो इस तरह से इसमें डाल देते हैं। तो ये जो है मिर्च नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि हरा हो गया फिर ये लाल हुआ है। और यहाँ पे डालेंगे हल्दी। थोड़ा से पानी डाल के इसको बढ़िया से पीस के रख लेते हैं। तो लीजिए मसाला भी पीस के रेडी हो चुका है। इस तरह से इसको रख लेते हैं। कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया। यहाँ पे डालेंगे जीरा और यहाँ पे डालेंगे सौंफ। ये हमने राई लिया है और यहाँ पे प्याज डाल देते हैं।
और यहाँ पे डालेंगे हींग। हींग बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें हमने बेसन डाला है। चाहे तो आप प्याज को पीस करके भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे हमने कुछ इस तरह से कट करके डाला है। सारे तड़के हमारे पक चुके हैं। अब यहाँ पे डाल देंगे मसाले को। इस स्टेज पर गैस को हम धीमा कर देते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक, क्योंकि हमने पेस्ट में भी नमक डाला है तो बहुत अंदाज के नमक डालना है। और यहाँ पे डाल देते हैं तेज़पत्ता। इस तरह से चलाएंगे, थोड़ा से ढकेंगे इसको 2 मिनट के लिए। 2 मिनट के बाद में यहाँ पे डाल देंगे टमाटर। चाहे तो टमाटर को पीस करके भी डाल सकते हो। बस इसको इस तरह से पकने देते हैं। एकदम धीमी आंच से हमको इसको पकाना है। यहाँ पे रखेंगे एक जाली इस तरह से। इस तरह से जो हमने पेस्ट बना के रखा था बस इसको इस तरह से रखते जाना है। ये हमारा जो है साथ में काम हो जाएगा, हमको बाहर से इसको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस इस तरह से लीजिए और बढ़िया से इस तरह से पीस बना के रखते जाइए, लेकिन थोड़ा से जाली को ग्रीस कर लीजिएगा। तो सभी को हम इसी तरह बना लेते हैं। हमने सभी को बढ़िया तरह से बना लिया है। बस इस तरह से थाली से इसको ढक देते हैं। गैस को एकदम धीमा ही रखना है। तो लीजिए हमसे कम से कम पका लिया इसको 6 से 7 मिनट तक। तो लीजिए हमारे मसाले भी पक चुके हैं। हमने धीमी धीमी आंच से इनको पकाया है। मसाला जब पका डालें मतलब कढ़ाई में, तो इसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर डाल दीजिएगा, इसलिए कि मसाला पकने में थोड़ा टाइम लगेगा। सॉरी दोस्तों, पकौड़ियों को थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा। तो लीजिए हमारे मसाले भी पक चुके हैं। हमने जब मसाला पकाने के लिए डाले थे तब इसमें हमने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है। तो कुछ इस तरह के पक्के रेडी हो चुके हैं। साथ में पकौड़ियाँ भी पक चुकी हैं। चाहे तो आप पकौड़ियों को फ्राई कर सकते हैं भाप करने के बाद में, या तो फिर इसी तरह से डाल सकते हो। तो यहाँ पे डालेंगे पानी। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कर सकते हो, कम या ज़्यादा। यहाँ पे हमने गर्म पानी का प्रयोग किया है। बस इस तरह से इनको एक उबाल आने तक बढ़िया तरह से पका लेते हैं। गैस को थोड़ा से तेज़ कर देंगे। तो लीजिए पानी में उबाल आ चुका है। हमने एक पकौड़ी में 2 खंडे कर दिए हैं, मतलब इनको हमने काट दिया तो थोड़ा पीसेस जो है छोटी हो गई हैं। बस इस तरह से डाल देते हैं, ढक करके पका लेते हैं। इस स्टेज पर डालेंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। बस इसको ढक करके पका लेते हैं।
तो लीजिए हमारी सब्जी बनके रेडी हो चुकी है, काफ़ी बढ़िया दिख रही है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और जूस हमारा कुछ इतना पतला है तो एकदम परफेक्ट है। मतलब इस सब्जी में जूस थोड़ा पतला ही होना चाहिए, गाढ़ा रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो चलिए इसको बाहर उतार के रख लेते हैं। अगर आपके पास हरी धनिया है तो यहाँ पे डाल सकते हो। तो लीजिए हमने एक बाउल ले लिया है, बस इसी में इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं। देख सकते हो कितनी बढ़िया बनी है। जब घर में सब्जी ना हो, कुछ आलू सिर्फ हो, तो इस तरह से सब्जी आप बना सकते हो, काफ़ी बढ़िया बनती है। तो ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो लीजिए हमने सर्व कर दिया है, काफ़ी बढ़िया सब्जी बनी है ये। आप इसको चावल रोटी के साथ बढ़िया से खा सकते हो। तो इस तरह भी आप भी ट्राई कीजिए, काफ़ी बढ़िया बनती है। वीडियो अच्छी लगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।